साथियों, आज 15 जनवरी है, आज मकर संक्रांति का पावन पर्व है और आज ही के दिन माँ गंगा का इस पृथ्वी पर अवतरण हुआ था। कहानी ये है कि एक समय राजा सगर अपने परोपकार और पुण्य कार्यों से तीनों लोकों में प्रसिद्ध हो गए। इंद्र को चिंता होने लगी कि कहीं वह स्वर्ग का राजा ना बन जाए, इसलिए उन्होंने राजा सगर के अश्वमेघ यज्ञ का घोड़ा चुरा कर कपिल मुनि के आश्रम में, आश्रम के समीप बाँध दिया। राजा ने अपने सभी साठ हज़ार पुत्रों को अश्व ढूँढने का आदेश दिया। जब सभी घोड़े को खोजते हुए कपिल मुनि के आश्रम पहुँचे और वहाँ पर घोड़ा देखा तो उन्होंने मुनि पर चोरी का आरोप लगा दिया, जिससे क्रोधित होकर मुनि ने सभी को श्राप से भस्म कर दिया। राजा को ये बात पता चली तो वह कपिल मुनि के आश्रम पहुँचे और अपने पुत्रों को क्षमा करने की याचना की। तब मुनि ने उन्हें पुत्रों के मोक्ष हेतु गंगा को धरती पर लाने की सलाह दी। राजा सगर के बाद उनके पोते राजकुमार अंशुमान ने प्रण लिया कि जब तक माँ गंगा को पृथ्वी पर नहीं लाते, तब तक उनके वंश का कोई भी राजा चैन से नहीं बैठेगा। उनके बाद राजा भगीरथ के कठिन तप से माँ गंगा को प्रसन्न किया। माँ गंगा पृथ्वी पर उतरी और उन्होंने राजा सगर के साठ हज़ार पुत्रों को मोक्ष प्रदान किया। उस दिन मकर संक्रांति थी। मानता है कि मकर संक्रांति के दिन ही गंगा नदी में स्नान करने से मोक्ष की प्राप्ति होती है और सारे पाप कट जाते हैं। तो साथियों, ये थी माँ गंगा की पृथ्वी पर अवतरण लेने की कथा।